दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha. <clears throat> तो दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ये है जिसमें राज्य है, उसके सीएम का नाम है और उस वहाँ के गवर्नर का नाम है। ये देखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि आजकल देखिए ये सब बहुत सारे करंट अफेयर्स में ये सारी क्वेश्चन पूछ देती है। तो ये जानकारी रखना, याद रखना हमारे दैनिक जीवन के लिए और हमारे विद्यार्थी जीवन के लिए बहुत ही लाभदायक होगा। अभी देखते हैं, यहाँ एक साइड में स्टेट का नाम लिखा हुआ है, यहाँ सीएम का नाम लिखा हुआ है और इधर साइड में गवर्नर के नाम लिखे हुए हैं। तो देखिए हम लोग भारत में टोटल 28 राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, उन सबको बारी बारी से पढ़ेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे कि मैप के माध्यम से क्या करेंगे कि एक अलग यानी कि Nort-East राज्य जितने हैं, जितने भी पूर्वोत्तर राज्य हैं हमारे, जिसको हम लोग seven sisters with chicken neck के नाम से जानते हैं, तो उनको एक साथ कवर कर लेंगे। फिर साउथ इंडिया वाले जितने भी स्टेट हैं उनको एक साथ कर लेंगे। फिर नॉर्थ इंडिया वाले स्टेट जितने हैं उस सबको एक साथ कर लेंगे। तो हम लोग ऐसे बारी बारी से कर लेंगे और याद भी हो जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं ये क्या है कि अरुणाचल प्रदेश जो सबसे पूरब दिशा में भारत का सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश। ये अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर, वो है पेमा खांडू। कौन है? पेमा खांडू जी हैं। नाम क्लियर है, अरुणाचल प्रदेश के जो सीएम हैं पेमा खांडू। चलिए बात करें इनकी गवर्नर की, तो इनकी गवर्नर जो है बीडी मिश्रा है। कौन है? बीडी मिश्रा। अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? बीडी मिश्रा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये लिस्ट तो आपको कहीं भी गूगल पे मिल जाएगी, बहुत सारे लोग इसको नोट करके भी रखे हुए होंगे, लेकिन हम कैसे इसको एक ट्रिक से, एक मतलब कैसे रिलेट करके हम लोग याद रखें कि हमेशा के लिए याद रहे। तो हमेशा के लिए लर्न करने के लिए हम लोग कुछ यूनिक तरीके का यूज करने वाले हैं। आइए इस वीडियो में, जो कि काफ़ी ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, देखते हैं। अरुणाचल प्रदेश, मान के चलिए कि हम लोग आप अरुणाचल प्रदेश गए हैं, तो अरुणाचल प्रदेश के लोग इतने प्रेम से बात करते हैं, इतने प्रेम से बात करते हैं। अब देखिए यहाँ बात आ गई प्रेम से, इतने प्रेम से बात करते हैं, तो इस प्रेम से हम लोग पेमा याद रखेंगे, कोई डाउट नहीं है इसमें। और कितने प्रेम से बात करते हैं, जैसे मानो कि उनकी बातों में, उनकी आवाज़ में मिश्री घुली हुई हो। क्या घुली हुई हो? मिश्री। मिश्री आप लोग समझते हैं, मिश्री घुली हुई हो। तो देखिए तो यहाँ पे ये मिश्री से हम लोग मिश्रा याद कर सकते हैं, और छोटा सा क्लू मिल गया तो हम लोग क्या नहीं कुछ कर सकते हैं। ये तो ऑप्शंस में जैसे मिल जाएगा बी डी मिश्रा, अच्छा अरुणाचल प्रदेश के वो मिश्री घुली हुई होती है, क्लियर, हाँ बस ऐसे ही याद हो जाएगा। पेमा खांडू जी, अरे अरुणाचल प्रदेश के लोग बहुत ही प्रेम से बोलते हैं, बहुत ही प्रेम से बोलते हैं पेमा खांडू जी। चलिए अरुणाचल प्रदेश का काम तमाम, इसको हम लोग याद कर गए। अरुणाचल प्रदेश, पेमा खांडू, बी डी मिश्रा, प्रेम से बात करते हैं, मिश्री घुली हुई होती है। अब देखते हैं असम की बात। असम क्या है? असम के सीएम जो है वो हेमंत बिस्वा शर्मा है। कौन है असम के सीएम? हेमंत बिस्वा शर्मा, हेमंत बिस्वा शर्मा। चलिए उसके बाद है यहाँ के जो गवर्नर हैं वो गवर्नर हैं जगदीश मुखी। असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। असम के सीएम हैं हेमंत बिस्वा शर्मा और गवर्नर हैं जगदीश मुखी। क्लियर। अब देखते हैं क्या कि इसको हम लोग कैसे रिलेट करते हैं, कैसे इसको रिलेट करके हम लोग याद रखेंगे, इसको समझते हैं। देखिए मानते हैं अब, अब तो अरुणाचल प्रदेश घूम लिए, अब आइए असम घूमने। मान लीजिए कि असम हम लोग घूमने गए हैं, तो असम में ये जगदीश जी जो हैं, जगदीश जी के मुख का, मुख, मुख समझते हैं ना, फेस, चेहरा, उसके मुख का बहुत लोग बड़ाई कर दिया। बड़ाई समझते हैं ना, प्रशंसा कर दिया, अरे जगदीश जी आप कितनी सुंदर हो। जगदीश जी के मुख का जैसे ही बड़ाई हुआ, जैसे ही प्रशंसा हुई, वहाँ के सीएम साहब शर्मा गए, ऐसे शर्मा गए। तो देखिए इनके मुख की जैसे ही प्रशंसा की गई, यहाँ के सीएम साहब क्या हो गए, शर्मा गए। यानी जिसके सीएम शर्मा गए वो हो गया असम के हेमंत बिस्वा शर्मा। क्लियर। तो चलिए इस तरह से हम लोग असम भी याद कर लिए, यहाँ भी कोई डाउट नहीं। देखिए असम के सीएम कौन से हो गए, हेमंत बिस्वा शर्मा जी, और गवर्नर हो गए जगदीश मुखी। क्लियर। अब देखते हैं मणिपुर। मणिपुर एक स्टेट है और इस स्टेट के सीएम हैं N Biren Singh, N Biren Singh, N Biren Singh. Clear. अब इनके गवर्नर जो है मणिपुर के, ला गणेशन। गवर्नर का नाम क्या है? ला गणेशन, ला गणेशन। अब इसको देखते हैं याद कैसे हम लोग करते हैं। देखिए मणिपुर, मणि, मणि समझते हैं ना, या मनी, इंग्लिश में मनी, मनी रुपया, मनी समझिए, मनी, मणिपुर ऐसे लिखते हैं ना जी। देखिए तो मणिपुर, तो ये मनी जो है पैसा, रुपया, मनी कैसे लाएंगे? जब ब्रेन से लाएंगे। जब ब्रेन काम करेगा तभी ना मनी अर्न होगा जी।
तो मनी ब्रेन से कमाइए और लाकर गणेश जी को चढ़ाइए। मनी ब्रेन से कमाइए, लाकर गणेश जी को चढ़ाइए, लाकर गणेश जी को चढ़ाइए तो ला गणेशन। आप बन मनी यानी मणिपुर, ब्रेन से यानी कि बीरेन सिंह, ब्रेन से यानी कि बीरेन सिंह कमाइए और लाकर गणेश जी को चढ़ाइए तो ला गणेशन, ला गणेशन। क्लियर? एक बार और रिकॉल करते हैं। मणिपुर, मणि कमाइए ब्रेन से यानी बीरेन सिंह और लाकर गणेश जी को चढ़ाइए, ला गणेशन। क्लियर? कोई डाउट नहीं है इसमें। चलिए इस तरह से हम लोग रिलेट करके जब याद रखेंगे ना तो बहुत दिन तक याद, ये सब डायनेमिक चीज़ें हैं, ये हमेशा बदलती रहती हैं, तो आप कितना याद रखिएगा। अभी मान लीजिए ला गणेशन साहब हैं, कुछ समय बाद कोई और हो जाएंगे, कुछ समय बाद कोई और हो जाएंगे, ये तो परमानेंट होने वाली है नहीं कि हम लोग ऐसे रट्टा मार लिए कि हाँ भाई चलो चलो याद है याद है, ऐसा तो नहीं है। रिलेट करके हमको याद रखना होगा, क्योंकि ये सब डायनेमिक है, हमेशा बदलने वाली हैं। तो हम लोग कुछ कुछ चीज़ों को रिलेट कर लेंगे जिससे कि हमारा तत्काल का काम निकलते रहे और याद रहे। क्लियर? चलिए मेघालय की बात करते हैं। तो मेघालय के जो सीएम हैं कनराड संगमा नाम है। क्या नाम है? कनराड संगमा। मेघालय के सीएम का नाम है कनराड संगमा और इनके गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक। मेघालय के गवर्नर कौन है अभी वर्तमान में? सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक वहाँ के गवर्नर हैं, वहाँ के सीएम कनराड संगमा और मेघालय। अब इसको हम लोग कैसे रिलेट करते हैं, देखिए याद तो कहीं से कर सकते हैं, बहुत सारे चैनल्स पे ये सब दिया गया है, बहुत सारे बुक में मिलेगा आपको, गूगल पे मिलेगा, याद करने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, एक रिलेट करना, एक चीज़ों को जोड़ना, चीज़ों को याद रखने का तरीका सीखना, इसीलिए हम लोग एक नया चीज़ लेके आए हैं इसमें जोड़ने के लिए। देखिए मेघालय, मेघालय से मेघ, मेघ का कल्पना कीजिए, इमेजिन कीजिए मेघ का। देखिए मेघ, चलिए मेघ समझ गए, बादल वाली मेघ। चलिए संगमा यानी संगमा यानी संग में आता है, मेघ जो है संग में आता है। अकेला मेघ अगर छोटी सी बादल की टुकड़ी आ जाए तो उससे बारिश होगी क्या? नहीं होगी। तो मेघ जब भी आएगा बारिश होने के लिए एक संग में आएगा, एक बहुत बड़ा एकदम मेघ आएगा, तभी जो है बारिश होगी। ऐसा मालिक का विचार है, यानी ऐसा ही मालिक बनाए हैं। या फिर ऐसे याद रख सकते हैं कि मेघ जो है, मेघ संग में आता है, मतलब एक बहुत बड़ी संख्या, बहुत बड़ा मेघ आता है। और ये बात सत्य है, ये सत्य बात है, या फिर मालिक ने ऐसा ही सिस्टम बनाया है कि मेघ जब संग में आएगा तभी बारिश होगी। तो देखिए ये मालिक ने ऐसा ही सिस्टम बनाया है, या मेघ संग में आते हैं, ये सत्य बात है, ऐसे भी याद रख सकते हैं। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। चलिए एक बार रिकॉल करेंगे। मेघ संग में आती है यानी कनराड संगमा, मेघ से मेघालय, कनराड संगमा, और सत्य बात है यानी सत्यपाल मलिक या मालिक की ऐसे ही कृपा है, तो ये मालिक यानी सत्यपाल मलिक। क्लियर। यहाँ पे हैं मिजोरम को। मिजोरम उसके सीएम जो है जोरमथंगा। मिजोरम के सीएम कौन है? जोरमथंगा। कौन है सीएम? जोरमथंगा। चलिए अब इसके गवर्नर की बात की जाए तो इसके गवर्नर हैं कौन? के हरि बाबू। कौन से? के हरि बाबू। के हरि बाबू, के फॉर कमभमपति, कमभमपति हरि बाबू। थोड़ा सा नाम अजीब है लेकिन फिर भी चलिए कोई बात नहीं है। मिजोरम, अभी देखिए याद कैसे रखेंगे, मिजोरम तो जोरम से ही निकल गया जोरम, मिजोरम जोरमथंगा, मिजोरम जोरमथंगा हो गया ये याद मिजोरम से। के हरि बाबू। अब मिजो से देखिए, अगर हम यहाँ मिजोरम लिखते हैं ऐसे तो देखिए इस मिजो से हम मोजा रिलेट करते हैं। क्या? मोजा। के हरि बाबू, मोजा के से ऐसे निकले ना, मोजा केकर ह तो हरि बाबू के, मोजा केकर ह हरि बाबू के, मोजा किनके हैं? हरि बाबू के मोजा है ये, ठीक है। तो ऐसे याद रखेंगे, मिजोरम जोरमथंगा वहाँ के सीएम और के कमभमपति हरि बाबू वहाँ के गवर्नर हो गए। क्लियर। चलिए अब देखते हैं नागालैंड। नागालैंड, नागालैंड के सीएम का नाम है नेफ्यू रियो। क्या नाम है? Neiphiu Rio. Neiphiu Rio is the CM of Nagaland and governor Jagdish Mukhi. Governor कौन है? जगदीश मुखी। देखिए ये जगदीश मुखी साहब डबल चार्ज में है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, डबल चार्ज गवर्नर ले सकते हैं। चलिए नागालैंड नेफ्यू रियो जगदीश मुखी। अब हम इसको कैसे याद रखेंगे? नागालैंड से नाग निकाल लेते हैं। नाग, नाग का मुख देखकर, मुख, मुख मीन्स मुंह, फन, ठीक है, फन। नाग का मुख देखकर मेरा नेफ्यू रो दिया, मेरा नेफ्यू रो दिया। नेफ्यू मीन्स भतीजा। तो नाग का मुख देखकर मेरा नेफ्यू रो दिया। तो देखिए नागालैंड, नागा, नेफ्यू यानी नेफ्यू रियो यानी रो दिया। किसको देखकर? मुख देखकर, जगदीश मुखी यानी इस नाग का मुख देखकर। याद। चलिए आगे देखते हैं सिक्किम।
सिक्किम के जो सीएम है प्रेम सिंह तामांग, प्रेम सिंह तामांग इनका नाम है। प्रेम सिंह तामांग जो है सीएम है सिक्किम के। और सिक्किम के गवर्नर कौन है? गंगा प्रसाद। सिक्किम के गवर्नर कौन है? गंगा प्रसाद जी हैं। तो चलिए इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे। सिक्किम, सिक्किम से निकालते हैं सिक्का, सिक्का समझते हैं ना जी, क्वाइन। तो इस क्वाइन को निकालते हैं सिक्का। सिक्का किसी से हम लोग मांगते हैं ना, जैसे अपने पास नहीं है, चेंज नहीं है, अरे भैया कुछ चेंज दे दो, भैया कुछ चेंज हो तो दे ना, सिक्के हैं तो दो ना, छुट्टे हैं तो दे दीजिए, ये ले लीजिए, छुट्टे दे दीजिए हमें। तो छुट्टे हम लोग लेते हैं ना, सिक्के लेते हैं। तो सिक्के क्या है, मांग लेते हैं, मांग लेते हैं, तमांग, सिक्के मांग, यानी सिक्किम का प्रेम सिंह तामांग। और मांगते क्या, रोज से मांगते हैं कि अरे वो दो हमको, मेरा है, ऐसा थोड़ा ना मांगते हैं, प्यार से मांगते हैं, प्रेम से मांगते हैं कि भैया सिक्के हैं, छुट्टे हैं, ये ले मेरा नोट ले लीजिए, हमको आप कुछ सिक्के दे दीजिए। तो देखिए प्रेम से मांगना, सिक्के को प्रेम से मांग लिए, ठीक है, तमांग। और गंगा प्रसाद, जब भी आप गंगा नदी पे या किसी भी नदी के ऊपर से जाते हैं तो सिक्के फेंकते हैं, फेंकते हैं ना, और फिर उसको ढूंढा जाता है। अगर वो सिक्का वापस आपको मिल गया तो आपका गुड लक हुआ, ऐसा माना जाता है। या फिर सिक्के को गंगा मैया के नाम पे अर्पण कर देते हैं, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो गंगा प्रसाद हो गए यहाँ पे। चलिए उसके बाद आते हैं त्रिपुरा। त्रिपुरा के जो सीएम हैं बिप्लव कुमार देव। त्रिपुरा के सीएम कौन है? बिप्लव कुमार देव। बिप्लव कुमार देव त्रिपुरा के सीएम हैं। और त्रिपुरा के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य। अब इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? त्रिपुरा से हम लोग ट्री, इसमें का ट्री समझते हैं। चलिए ट्री है, मान लीजिए एक पेड़ है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए एक पेड़ है, ट्री है। अब इस ट्री के नीचे यज्ञ हो रहा है। क्या हो रहा है जी? यज्ञ हो रहा है। और यज्ञ क्या हो रहा है? सत्यनारायण भगवान की पूजा हो रही है। सत्यनारायण भगवान का कथा होता है ना जी, घर घर में सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है, अर्चना की जाती है। तो वहीं ट्री के नीचे सत्यनारायण भगवान की पूजा हो रही है, ठीक है, सत्यनारायण भगवान की पूजा हो रही है। और अचानक सत्यनारायण भगवान खुश हुए और देव प्रकट हो गए। कौन प्रकट हो गए? देव प्रकट हो गए। यहाँ से सत्य ट्री के नीचे सत्यनारायण भगवान की पूजा हो रही है और अचानक देव प्रकट हो गए। तो ये हो गए त्रिपुरा विप्लव कुमार देव, और ये ट्री से हो गया त्रिपुरा, यहाँ विप्लव कुमार देव हो गए और सत्यनारायण भगवान से हो गया सत्यदेव नारायण आर्य, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग seven sister with chicken neck को आज कंप्लीट कर लिए, जिसमें एट स्टेट आते हैं, सेवन सिस्टर्स और एक सिक्किम को हम लोग क्या कहते हैं, चिकन नेक कहते हैं। तो वो हमारा आज कंप्लीट हुआ। अगर सब टोटल ट्वेंटी एट स्टेट को अगर हम लोग एक ही वीडियो के अंदर करें तो बहुत लंबी हो जाएगी, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, इसलिए हम डिवाइड कर दी हैं मैप, मैप के हिसाब से। अब जैसे मिजोरम की बात आती है तो मिजोरम का मैप दिमाग में आना चाहिए, ये किधर है, किस मतलब भारत के किस दिशा में है, कहाँ अवस्थित है, ये सब बातें ध्यान में आनी चाहिए। तो इस तरह से करके हम लोग एक पार्ट आज कवर कर दें, यानी जो Nort-East वाले स्टेट है उसको हम लोग आज कवर कर लिए, वहाँ के सीएम को देखे, वहाँ के गवर्नर को देखे और उससे रिलेट करके याद रखने के लिए एक अचूक रामबाण खोजे और उस रामबाण से हम लोग याद रखें। अब देखते हैं, ऐसा ही अगर वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कीजिएगा दोस्तों में, और अगले ही नेक्स्ट वीडियो में हम लोग साउथ इंडिया के जितने सारे स्टेट हैं वहाँ के देखेंगे, वहाँ के सीएम का नाम और गवर्नर के नाम को याद रखेंगे। धन्यवाद।